नकसलियों के गड़ में लहराया तिरंगा और याद करिए आप कि जब 36 गड़ के बस्तर में किसी गाउं में तिरंगा जंडा का फहर जाना खबर हो तो वो खबर बनेगी ही बनेगी ऐसे ऐसे गाउं है बस्तर में ऐसे ऐसे गाउं है जो आज भी आजादी के माइने नहीं समझते हैं आजाद भारत आजाद देश में उन्हें क्या हासिल हो सकता है इसका मतलब नहीं समझते हैं इसलिए इस खबर को बताना जरूरी है कि नकसलियों की गढ़ में लहराया तिरंगा और ये दुखत भी है कि पहली बार ऐसे गाउं है जहां अब तिरंगा लहरा रहा है जब नकसलियों का खात्मा हो रहा है ये भी एक तरहिके से बहुत बड़ी जीत है भारत की ये भी बहुत बड़ी कामयाबी है कि धीरे धीरे हम नकसलियों के गढ़ में अंदर तब दबा कायम कर पा रहे हैं तो चलिए पूरी खबर बता देते हैं और खबर की शुरुआत कर लेते हैं सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा ये लाइन 36 गढ़ के नकसल प्रभावित गाओं में जब गाया जाता था तो नकसली उन्हें मौत के घाट उतार देते थे, मार डालते थे, काट डालते थे, जिंदगियां छीन लेते थे आज 30 से ज़्यादा गाओं ऐसे हैं, जो पहली बार आजादी के समारों में शामिल हुए हैं, पहली बार शामिल हुए हैं और बंदे मात्रंग की जगह लाल सलाम बुलवाया जाता था, लाल सलाम बुलवाया जाता था लेकिन अब बस तस्वीर बस्तर की बदल चुकी है, नकसलवात का दंस झेल रहे इन गाओं में, जब पहली बार तिरंगा फहराया गया तो पूरे देश का सीना चोड़ा हो गया, 36 गड़ के लिए तो ये बहुत बड़ी उपलब्धी है ही इन गाओं वालों के लिए स्वतंतरा दिवस और गड़तंतर दिवस जैसा कोई पर्व ही नहीं था लेकिन अब सासन प्रसासन ने गाओं वालों को मुख धारा से जोड़ा है तिरंगे के महत को बताया है, समझाया है, देश भक्ती के पाठ का नया चेफ्टर लिखा है, नए अध्धाय की शुरुआत हुई ये वो इलाका है जहां बीते साल नकसलियों का खात्मा करने में सुरक्चाबल काफी काम्याब रहे है मंगनार एक गाओं है जहां लोगों ने जवानों को आजादी का उत्सो मनाने का नियोता दिया था देख लिजए, बच्चे और महिलाओं के साथ साथ गाओं के लोग नजर आ रहे हैं ये बहुत अच्छी तस्वीर है, बारिस में भींगते हुए जंडा फहरा रहे है दिखा दिजे भाई, जंडा फहराने की तस्वीर दिखा दिखा दिजे बंदूक के साए में ही सही, सुरक्षा बलों की निगरानी में ही सही ये बस्तर का नौनिहाल अगर भारत माता की जै कह रहा है तो इसके बहुत बड़े माइने हैं पीडियां की पीडियां बरबाद हो गई है नकसलियों के दंस में लोगों की जान चली गई है, लोग तबाह हो गए है राज भी बस्तर के कई ऐसे इलाके हैं जहां आजादी का मतलब लोग समझते नहीं है सोचिए, सोचिए, जहां एक मा हसते हुए अपने बच्चे को कहे कि इलाज ना मिले तो ये तो मर ही जाएगा उस इलाके में अगर बच्चे सिक्षित हो रहे हैं तो ये बहुत बड़ी उपलब दिया है सुकमा जिले के परिया गाउं में भी पहली बार दिरगा लहा है धने जंगलों के बीच बसा ये गाउं कभी नकसलियों का बहुत मजबूत गड़ था लेकिन अब यहां फोर्स ने अपना कैम्ट इस्थापिक कर लिया जिसके बाद पहली बार परिया गाउं के ग्रामीडों ने आजादी का जस्न मनाया है ये वीडियो पुवर्ती गाउं का है ये गाउं पांच महीने पहले तक नकसलियों का राजधानी हुआ करता था लेकिन अब तस्वीर बदल चुकी है देश का सबसे खतरनाक नकसली कमांडर हिडमा पुवर्ती का ही रहने वाला है लेकिन इसी साल फरवरी महीने में फोर्स ने यहाँ एक कैम खोला जिसके बाद याँ की तस्वीर बदलने लगी देख लिजे कैसे गाउं में 15 अगस्त मनाया गया है बच्चे विद्यार्थी ग्रामीड सब सुरक्षा बलों के साथ जंडा फैरा रहे हैं उप मुखमंत्री विजज सर्मा और आई जी क्या कह रहे हैं इस मौके पर ये भी सुनना जानना आपके लिए जरूरी है सुनाईए इन लोगों का बयान क्या कह रहे हैं मुझे जानकारी है कि एक ऐसे विक्ति ने जिसका आई डी के ब्लास्ट में पैर उड़ गया था अपाहिज हो गया था जीवन बर के लिए उसने भी आज तिरंगा पैराया है मैंने ये भी सुना है कि एक बच्चे ने जिसके पिता को नक्सिलियों ने मार दिया था उस बच्चे ने भी आज तिरंगा पैराया है बहुत बड़ा संदेश है पूरे समाज के लिए पूरे बस्तर के लिए जन जन तायार है अब विकास के मार्ग पर सरपड़ दोड़ने के लिए सोंतरता दिवसके आउसर पर बस्तर शेत्र की अंधुनियम मनाचर शेत्र सै अन्नी सभी लागा में आज बच्चे मैला बुजुक सभी ने हर्शे मुलास के सार तिरंगा फैराकर राष्ट्र परको मनाय गया कासर पर पोवर्ती टेकल गुड़न पानी डोबीर मस्पूरी रखपटी जैसे इलाका में पहले बार कोई राष्ट्र पर कासर पर तिरंगा फैराय गया बस्तर शेत्र के शांती सुरक्षा बिका से तुर अनेक हमारा सुरक्षा बल सदसे पूलिस जवान दोरा तदर शेत्र की नायक दोरा अपना सर्वचत्म बलिदान दी दिया गया तो चलिए ये थी वैसे इलाकों की खबर जहां पहली बार तिरंगा फैराय गया पंदरा अगस्त पर सुक्मा से एक और अच्छी खबर आईए मुख धारा से भटक चुके नकसली आज लोग तंतर का हिस्सा बन चुके है कभी तिरंगे के खिलाब अपनी आवाज बुलंद करने वाले ये सारे नकसली अब नकसली नहीं रहे हमारे आप के जैसे देश के नागरिक हो गया है इन सभी लोगों ने आज तिरंगे को सलामी दिया है और आजादी का जश्ल मनाया है सारे ही नकसली उपर दस दस लाख का इनाम था विस्तार ने उजने आत्म समर्पित किये सोडी मुया मितलेश और अनीता से खास बातचीत की है क्या कह रहे हैं जो अब तक नकसली थे ये भी तो सुनना जरूरी है सुनाइए जरा जो कभी लोकतंत्र के दुश्मन हुआ करते थे लाल आतं के गड में रहते थे और ऐसे लोगों के पास आज विस्तार ने उस खुसिया बाठ ने पहुंचा है कर लाओ दीवस मनाते हैं वाहनक्सली यहां तौन लग रहा है वाहन जो संगठान में रहते समय जो उनका वाओ वादी संगठान के जो सिद्दान ते उनका पालन करना जरूरी है स्वातंत्रता दिवास यहां पे माना रहे हैं, आमें भी बहुत कुछी है, ति थोड़ा स्वातंत्र रहे है।